नमस्कार दोस्तों, हमारा Hatela News में फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरा Hatela News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दे, साथ में बेल आइकन बटन को प्रेस कर दे ताकि मेरे नए से नए वीडियो आपको मिलता रहे। आइए बढ़ते हैं बुलेटिन की ओर। मोदी सरकार की सात साल जनता हुई बेहाल, क्या है मामला, आइए विस्तार से जानते हैं। दोस्तों, bjp की sath saal पूरी हो गई। bjp के सारे लोग और ख़ास करके bjp के जितने भी आला नेता थे वो बड़े से जोशो खरोश से वो चाह रहे थे कि अपने सात साल किस प्रकार से हमने शासन किया उसको बताएंगे। लेकिन कोरोना महामारी के कारण मोदी सरकार ने, खास करके प्राइम मिनिस्टर ने इस बात का आह्वान कर दिया था कि हम किसी भी प्रकार की कोई धूमधाम के साथ अपने सात साल पूरी होने का ये नहीं मनाएंगे। उसके बाद हुआ क्या कि मन की बातें, जैसे कि आपको पता है हर संडे के दिन को मोदी जी रेडियो पर आते हैं और अपनी maan ki baat को बोलते हैं। उस दौरान उन्होंने आए और जितने भी उन्होंने था उन सारे बातों को कह दिया। उन्होंने कहा कि हमारे उन सात सालों के दौरान कितने अच्छे दिन भी आए, कितने बुरे दिन भी आए, लेकिन हमने उन सारे झीलों को झेला। उन्होंने कहा कि सत्तर सालों से जो काम नहीं हुआ था वो मैंने सात सालों में करके दिखा दिया। उन्होंने कहा कि हमारे बीच में इतना बड़ी महामारी आई, कोरोना की आई, बहुत सारे मामला आए, लेकिन हमने सबको निपटा दिया। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जिस प्रकार इस महामारी में हमारे लड़ने के लिए हमारे जो जितने भी फ्रंट लाइन वर्कर थे, डॉक्टर थे, एम्बुलेंस की सहायता थे, टेक्नीशियन थे, जितने लोग हमें सहायता दिए वो हम सबों ने, जनता और नेता ने एक दूसरे के मिलके टीम के साथ काम किया और हमने इस महामारी को हरा दिए। ये बात कहते हुए उन्होंने कहा कि हमारे साथ अगर किसी भी दुश्मन अगर हमसे ये टकराएगा तो हम उनसे पीछे नहीं हैं, हमारे पास भी शक्ति है, हम भी उनसे मुंह तोड़ जवाब देंगे। उन्होंने कहा कि सत्तर साल में जो चीज़ नहीं हुआ था इन सारी चीज़ों को हमने पूरा कर दिया। उनका कहने का मतलब है कि पुलवामा का अटैक में मैंने पाकिस्तानी आर्मियों को मार दिया, आर्टिकल तीन सौ सत्तर को हटाकर मैंने जम्मू कश्मीर को अलग कर दिया, फिर का तीन तलाक के माध्यम से मुस्लिम महिलाओं को मैंने न्याय दिला दिया। इस प्रकार कह के फिर स्वास्थ्य बीमा योजना के माध्यम से पाँच लाख रुपए हर व्यक्ति को मैंने दे दिया। उन्होंने इस प्रकार की बातें वो कहना चाह रहे थे और बोले भी। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि जो सरकार पिछले सत्तर साल में आज़ादी के बाद भी ऐसे चार सौ गांव थे जिनको अभी तक उनका पानी मुहैया नहीं था, रहने के लिए घर नहीं थे, लेकिन हमने वो इक्कीस महीना में हमने उसको पूरा कर दिया। लेकिन बाकी जितने भी विपक्षी दल थे कहाँ मानने वाले थे, उन्होंने भी कह दिया कि सत्तर साल में जितने भी कांग्रेस सरकार ने कमाई थी वो सारे तो सारे आपने बेच दिए। उन्होंने कहा कि आपने हवाई अड्डा बेच दिया, उन्होंने कहा कि आपने रेलवे बेच दिया, उन्होंने कहा कि आपने नौकरी बेच दी, आपने क्या रखा, जितना भी कमाया हुआ था वो सारे बेच दिया। आपने यहाँ के लोगों को जाति धर्म भेदभाव के आधार पर सबको बांट दिया, आपके पास है क्या। फिर उसके बाद हमारे झारखंड के एक नेता है जो केंद्रीय पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोधकांत सहाय ने कहा कि जब से मोदी सरकार इस राज्य में आई है तब से भारत की जनता बिल्कुल त्रस्त है, आप परेशान है, लाचार है, बेबस है, किसी को कुछ भी कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये जीता जागता उदाहरण है।
और उसके बाद से बीजेपी की कई नेताओं ने उसके सात साल पूरे होने के शुभ अवसर पर हर जगह पर, हर देशों पर उनके नेताओं ने जगह जगह पर सूखे राशन बांटे, कहीं पर किसी को खाना खिला दिया, कहीं पर किसी को कुछ कर दिया और इस प्रकार से उन्होंने इस सात साल को पूरा करके सेवा दिवस के रूप में उन्होंने मनाया। लेकिन कांग्रेस ने उसको सबसे ये ब्लैक दिवस के रूप में उन्होंने मनाया। कहा कि आपने जितने भी भारत देश में सत्तर सालों में कमाया था उनको आपने सात साल में बर्बाद कर दिया, आपने सात अमीर उद्योगपतियों के लिए पूरे भारत को बेच दिया। उन्होंने बिना नाम लिए इस बात का, मैं आपको नाम बताता हूँ, चाहे नीरव मोदी हो, नीरव चौकसी हो या विजय माल्या हो, इन तमाम व्यक्तियों का कहना था। दोस्तों आपको पता हो गया कि हमारे भारत देश अभी बहुत ही विकट परिस्थिति से गुजर रहा है, क्योंकि यहाँ के सरकारें अपने शासनकाल में हर चीज़ को बेच दिया है, इससे यहाँ के लोग अभी बहुत ही परेशान हैं। दोस्तों अगर आप भी इस प्रकार की न्यूज़ को सुनना चाहते हैं और सुनते हैं तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें, ताकि मुझे हौसला मिले और आपके लिए मैं इस प्रकार की नई से नई वीडियो आपके साथ लेकर आता रहूं। धन्यवाद, शुक्रिया।